तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं राखी राणा एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका अपने YouTube channel प्रकृति की ओर में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। इस वीडियो में फ्लोटिंग फ्लावर्स को बनाना सीखेंगे कि ये फ्लोटिंग फ्लावर्स मैंने कैसे बनाए हैं। देखिए, मेरे पास एक फोम पड़ी हुई थी, फोम सीट, जिसे हम सलवार के पाउचे बनाने में यूज करते हैं। पहले आप एक पेटल ड्रॉ करके उसे कट कर लें और फिर उसी से मेजर करते हुए चार पांच साइज की पेटल्स को कट करें। ये मैंने पांच साइज की पेटल्स कट की हैं। मेरी सबसे छोटे वाली पेटल जो है वो आधा इंच में और सबसे बड़ी पेटल लगभग ढाई इंच की है। वीडियो में दिखाए अनुसार पेटल्स को कट कर लें और इनको कट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको आयरन लेनी है और आयरन को गर्म कर लेना है अच्छे से। पेटल को आयरन पर गर्म करें और जब आप गर्म करेंगे तो ये बिल्कुल ओरिजिनल पेटल की तरह ही चारों तरफ से हल्की हल्की फोल्ड हो जाएगी। ये काम बहुत ही ध्यान से करें कि हाथ ना जले। अगर आप बड़े साइज़ का फूल बनाना चाहते हैं तो बड़ी बड़ी पेटल्स कट कर लें और छोटा फूल बनाना चाहते हैं तो छोटे साइज़ की पेटल्स कट कर लें। आपको छोटी बड़ी सारी ही पेटल्स इसी तरह से फोल्ड कर लेनी है, ठीक है। सबसे पहले छोटे वाली पेटल्स को फेविबॉन्ड की हेल्प से अच्छे से पेस्ट कर लें। इस तरह से साइज के अकॉर्डिंग पेस्ट करते हुए इसे जो है एक ओरिजिनल फ्लावर की शेप दें। फेस्टिवल सीजन है और अगले महीने ही दिवाली है अक्टूबर में, तो क्यों ना दिवाली की तैयारी अभी से शुरू कर दें और सुंदर सुंदर craft बनाकर अभी से रख लें और दिवाली पे बहुत सुंदर सी डेकोरेशन करें। दोस्तों, मैंने अदर वीडियोस में सुतली से बर्ड नेस्ट और और कूलर की घास से बर्ड नेस्ट भी बनाने सिखाए हैं। उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप जाके वीडियो को चेक कर लीजिएगा। और ये मेरे पास ग्रीन कलर की स्पार्कल सीट, तो इससे मैंने Lotus की लीफ बना ली। Lotus पर कलर करके लीफ पे इसको पेस्ट कर ले। मैंने इस पे गोल्डन कलर किया है और मैंने इस पे गोल्डन कलर की डबल कोट की है। कलर आप, अगर आपको शेड नहीं देनी है तो कलर आप बाद में करें, फ्लावर बनाने के बाद। आपकी जैसी मर्जी हो वैसा कलर करें, ब्लू, रेड, पिंक, वाइट जैसा भी आप चाहें। मैंने इस पे गोल्डन कलर किया है और ये मैंने एक्रेलिक कलर यूज किए हैं। तो देखिए, रेडी है ब्यूटीफुल Lotus floating के लिए।
और अगर आप पेटल्स पे शेडिंग करना चाहते हैं कलर से तो आप जैसे इस वीडियो में दिखाया जा रहा है इस तरह से आप शेडिंग कर लें और इसकी पेस्टिंग बाद में करें, इसको बाद में पेस्ट करें शेड देने के बाद, क्योंकि अगर आप पहले ही पेस्ट कर लेंगे तो इसमें आप अच्छे से शेड नहीं नहीं कर पाएंगे। देखिए इस तरह से शेड करने के बाद मैंने ये पेस्ट कर लिया है और ये तैयार है मेरा दूसरा फ्लावर जो मैंने ब्लू कलर में बनाया है और इस पर वाइट कलर की शेड की है। ये देखिए ये मैंने स्पार्कल सीड से बनाया है जो सिल्वर कलर का आपको दिखाई दे रहा है। इस तरह से आप सुंदर से Lotus बनाइए और दिवाली की तैयारियां शुरू कर दीजिए। तो दोस्तों आपसे एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों और अपने रिश्तेदारों में इसको शेयर करना ना भूलें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत कीमती है और इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए। Thank you very much. Have a nice day. Bye bye दोस्तों।
Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die.
Why they wanna move like that? Why you want gone? Why you want act like that? Why you play hard?